इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने आइफोन में परचेस हिश्ट्री रहती है इड़न हिडन या फिर डिड़ीट देखे दोनों ध्यान से सुनी अगर हिडन या फिर डिलीडिट purchase history रहती है हमारी app store पर या Apple ID पर वो कैसे देख सकते हैं देखे जैसे कि On a red school को ठोड़ कर दिखाता हूं और यहाँ पर profile पर जाता हूं और यहाँ पर purchase रहते हैं और purchase पर से हम यहाँ पर किसी को hide करतेते हैं तो यह hidden तो यह आपको महाँ पर मिलेगी और जो पर्चेस हिस्ट्री रहती है वह भी आपको डिलीडिट वगेरा भी मिल जाएगी तो चाहे तो आप इसे एप स्टोर पर से भी जा सकते हैं पर आपको यहां पर अपने आईफोन की सेटिंग्स में जाना है और अपने एपल आईडी की प्रोफाइल पर जाना है उसके बाद आपको मीडिया एंड पर्चेस पर जाना पड़ेगा तो इस पर चलते हैं और व्यू अकाउंट पर टिक करना पड़ेगा व्यू अकाउंट पर जैसे ही टिक करेंगे तो यहां पर थोड़ा सा प्रोसेस होगा लोडिंग चलेगी और चलने के बाद इस तरीके से आपका account खुल जाएगा और जब आप नीचे जाएंगे तो hidden purchases आपको यहाँ पर दिख जाएंगे तो जैसे इसको खोलेंगे यह hidden यह दोनों बोल सकते हैं जो भी purchase होगा वो यहाँ पर आप इन अन हाइट भी कर सकते हैं कहां तो किलिक करके इनको अन हाइट भी कर सकते हैं और चैक भी कर सकते हैं ठीक है तो यह process रहता इसका simple सा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दी यह कर झाल